दोस्तों, आज हम जानेंगे SBI creditcard की दो न्यू अपडेट के बारे में। दोस्तों, SBI creditcard की तरफ से दो नया अपडेट आया है एंड ये नया अपडेट दो क्रेडिट कार्ड पर है। एक है SBI SimplyCLICK credit card and दूसरा है SBI SimplyCLICK Advantage credit card. दोस्तों, अभी SBI SimplyCLICK credit card and SimplyCLICK Advantage credit card के थ्रू online rent payment करने पर 5x reward point मिलता है, लेकिन 1 मई 2023 से ये रिवाइज होके 1x reward point हो जाएगा। यानी 1 मई 2023 से ये दोनों क्रेडिट कार्ड के थ्रू rent payment करने पर यानी online rent payment करने पर आपको 5x के बदले 1x reward point मिलेगा, लेकिन 30 अप्रैल 2023 तक आपको 5x reward point मिलेगा। उसके बाद यानी 1 मई 2023 से आपको ये, अ, 1x reward point मिलेगा। एंड दोस्तों, ये रहा first update. Then second update ये है कि अभी SBI SimplyCLICK credit card and SimplyCLICK Advantage credit card के थ्रू, अ, Lenskart में ट्रांजेक्शन करने पर आपको 5x reward point मिलेगा। अभी ये दोनों क्रेडिट कार्ड के through Lenskart site and app में ऑनलाइन स्पेंड करने पर 10x reward point मिलता है, लेकिन 1 अप्रैल 2023 से ये reward point रिवाइज होके 5x reward point हो जाएगा। 1 अप्रैल 2023 से आपको Lenskart ट्रांजेक्शन में 5x reward point मिलेगा, 10x reward point नहीं मिलेगा। लेकिन बाकी ऑनलाइन स्पेंड में यानी Apollo, BookMyShow, Cleartrip, EazyDiner, Netmeds में पहले की तरह 10x reward point मिलेगा। आ, इसमें कोई भी चेंज नहीं है, सिर्फ Lenskart ट्रांजेक्शन में चेंज हुआ है। वहाँ पे आपको 10x के बदले में 5x reward point मिलेगा, लेकिन ये सब कैटेगरी में आपको 10x पहले मिलता था एंड अभी भी 10x reward point मिलेगा। दोस्तों, ये रहा SBI creditcard की दो न्यू अपडेट के बारे में। तो ये वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.